Lalchi Rasoi में मैं रेनू अपने फूड लवर्स का स्वागत करती हूँ। आज हम अपने रसोई में बना रहे हैं आम पन्ना। आम पन्ना गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसे पीने से गर्मियों में लू नहीं लगता है। आप इसे बनाकर पाँच छः महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि गर्मी पाँच छः महीना रहती है तो हमें रोज़ आम पन्ना पीना चाहिए। इसके लिए मैं यहाँ पर आधा किलो आम ले रही हूँ और उसको मैं टुकड़े में काट ले रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर बिना काटे भी आम को बॉईल करके उसका पल्प निकाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पर इसको काट कर कुकर में बॉईल करूँगी। इस तरह हम सब आम को काट लिए हैं। हम इसे हम कुकर में डालकर इसमें थोड़े से पुदीने के पत्ते डालेंगे और डेढ़ गिलास पानी डालकर मैं इसे तीन से चार सीटी लगा लूँगी। अब हम इसे ठंडा करके मिक्सी में पीसेंगे। इसे आप ठंडा करके मिक्सी में पीसें, गरम कर, गरम में ना पीसें, नहीं तो इनका ढक्कन निकलने का डर रहता है। इस तरह पीसने से इसमें जो पुदीने के पत्ते ऐड किए वो भी अच्छी तरह मिक्स हो जाते हैं। अब मैं इसे छान ले रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ डायरेक्ट भी बना सकते हैं। यहाँ पर मेरे दो कटोरी आम के पल्प तैयार हुए हैं। मैं इसमें से थोड़ा सा आम का पल्प बाहर निकाल ले रही हूँ, जिससे मैं आपको नमकीन आम पन्ना बनाकर दिखाऊंगी। दो कटोरी आम के पल्प में हम दो कटोरी शक्कर ऐड करेंगे और उसमें हम एक कटोरी पानी डालेंगे और इसका हम एक तार का चाशनी बनाएंगे। जब एक तार के चाशनी तैयार हो जाएंगे तो हम इसमें आम का पल्प डाल देंगे। यहाँ पर हम फ्लेम को स्लो करके आम का पल्प डालेंगे और हम दोनों को मिलाकर पकाएंगे। अभी इस पल्प में हमें साइड में थोड़ा फेना दिखाई दे रहा है। इसे पकाते पकाते फेना थोड़ा कम हो जाएगा। मैं यहाँ आम का पन्ना में कोई भी कलर ऐड नहीं कर रही हूँ। यहाँ पर मैं एक चम्मच काला नमक और आधा चम्मच सादा नमक ऐड कर रही हूँ। हम यहाँ आम पन्ना में नेचुरली फ्लेवर रख रहे हैं, कोई कलर ऐड नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मार्केट में तो ऑलरेडी कलर वाले मिलते हैं। इस तरह हम इसे पकाएंगे और इसका फेना लगभग ख़त्म हो गया है। इस स्टेज पे हम इसे बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए हम रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो हम इसका आम पन्ना बनाएंगे। इसके लिए हम ग्लास में पहले बर्फ़ डालेंगे।
मैं पहले आपको नमकीन वाला आम पन्ना बना के दिखा रही हूँ। जो हमने पल्प बाहर किया था, हम उसे डालेंगे। वो पल्प को मैंने पकाया नहीं है, सिर्फ पीस कर ही रखा है। पल्प ऐड करके हम इसमें थोड़ा ठंडा पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर एक चम्मच जलजीरा ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास जलजीरा ना हो तो भुना जीरा, काला नमक और थोड़ा सा सादा नमक ऐड करिएगा और थोड़ा सा नींबू का रस। इसमें मैं थोड़ा सा काला नमक ऐड कर रही हूँ और सबको अच्छी तरह मिला लेंगे। इसमें मैं थोड़ा और जलजीरा डाल रही हूँ और इसे हम नींबू के स्लाइस से और पुदीने के पत्ते से डेकोरेट करेंगे। इस तरह का आम पन्ना आप डायबिटीज़ के मरीज़ को बनाकर रोज़ दीजिए, उन्हें भी लू नहीं लगेगा। अब हम मीठा वाला आम पन्ना बनाएँगे। मीठा वाला आम पन्ना बनाने के लिए हमने जो आम का आम पन्ना बनाकर फ्रिज में स्टोर किया है उसे डालेंगे। उसमें थोड़ा ठंडा पानी ऐड करेंगे। इसमें भी मैं थोड़ा सा जलजीरा डाल रही हूँ। आप इसमें भी थोड़ा जलजीरा डालिए तो इसमें खट्टा और नमक का और मीठा का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। इसे भी हम नींबू के स्लाइस और पुदीने के पत्ती से हम डेकोरेट करेंगे। इस तरह से हमारा नमकीन और मीठा दोनों तरह का आम पन्ना तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।